शॉर्ट हैंड से जुड़ी सभी प्रकार की वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब करिए आपके अपने चैनल शॉर्ट हैंड Guruji को। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का short hand Guruji YouTube channel पे। आज का डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट की गति का डिक्टेशन, जो कि एक निबंध आधारित डिक्टेशन है। इस डिक्टेशन की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम के ग्रुप में मिल जाएगी। डिक्टेशन लिखने के बाद कमेंट करके जरूर बताइएगा कि डिक्टेशन आपको कैसा लगा। डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड के बाद। रेडी, स्टार्ट। सहशिक्षा से तात्पर्य है कि सभी आयु के बालक और बालिकाएँ एक साथ एक ही कक्ष में बैठकर एक साथ शिक्षा को ग्रहण करें। बालक और बालिकाओं के लिए अलग से कोई कक्षाएँ रखने की आवश्यकता न हो। भारतवर्ष में इस प्रकार की शिक्षा का प्रचलन प्राचीन काल से नहीं रहा है। कुछ वर्ष पूर्व तक स्त्रियाँ इस प्रकार की शिक्षा प्राप्त करने में रुचि नहीं रखती थी, परंतु एक शताब्दी पूर्व ही स्त्रियों को शिक्षा देने पर ज़ोर दिया जा रहा है। उसके मद्देनज़र आज के इस भौतिकवादी युग में स्त्रियों ने भी सहशिक्षा के महत्व को समझा है और इसलिए वह सहशिक्षा प्राप्त करने में अधिक संकोच नहीं रखती हैं। सहशिक्षा से बालक बालिकाओं का मनोवैज्ञानिक विकास होता है। भारतीय सामाजिक संस्कार तथा पाश्चात्य संस्कारों में बड़ा भेद है। जिन संस्कारों का पाश्चात्य देशों में सम्मान किया जाता है, भारत में उनको गलत माना जाता है। उदाहरण के तौर पर भारत में अपने पुत्र पुत्री के लिए वर वधू का चयन माता पिता करते थे तो पाश्चात्य देशों में किशोर या किशोरियाँ अपना जीवन साथी स्वयं चुनते हैं, इसीलिए वहाँ सहशिक्षा अनिवार्य मानी गई।
यहीं से वे लोग एक दूसरे से परिचित होकर अपने लिए स्वयं साथी ढूंढ सकते हैं। भारत में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है, किंतु आजकल भारत में भी पाश्चात्य रीति ने प्रवेश कर लिया है। पाश्चात्य शिक्षा के प्रभाव से भारत में भी सहशिक्षा का प्रयोग होने लगा। यहाँ भी प्रेम विवाह होने लगे। भारतीय समाज में भी सहशिक्षा की पाठशालाएँ खुलने लगीं। आज स्त्री और पुरुष की समानता का बोलबाला है तो सहशिक्षा का विरोध क्यों किया जाए? भारत का वातावरण गर्म है, जबकि यूरोपीय देशों का शीत है। भारत में विवाह की आयु कम है। यहाँ के वातावरण में परिपक्वता जल्दी प्राप्त होती है। अतएव सहशिक्षा के कारण किशोर एवं किशोरियों में आकर्षण होने लगता है। यदि अनुशासन में कमी पाई गई तो कई प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न हो जाती हैं। भारतीय समाज उसे स्वीकार नहीं कर पाता। सहशिक्षा में उच्छृंखल जीवन हो जाने की संभावना बनी रहती है। प्राथमिक पाठशालाओं में सहशिक्षा देने से कोई समस्या उत्पन्न नहीं होती है। समाज में समान भावना विकसित करने, एक साथ रहने का अभ्यास बढ़ाने में यह सहायक होती है। समाज के ऊपर भी एक काम के लिए दो पाठशालाओं को चलाने का भार नहीं पड़ता है। किंतु उच्च कक्षाओं में अवश्य सहशिक्षा के कारण समस्याएँ उत्पन्न होने की संभावना बनी रहती है। यद्यपि ऐसा काल होता है जहाँ एक दूसरे के साथ रहने एवं काम करने का अभ्यास होता है। स्टॉप।